नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। Bihar में ये पता लगाया गया कि कास्ट सेंसस यानी Bihar में कितनी जातियां, जातियों का आंकड़ा कितना है। अब इसके बाद बारी है शराबबंदी सर्वे करवाने की। साल 2016 से ही Bihar में शराबबंदी कानून लागू है। Bihar में शराब पीना या शराब की खरीद बिक्री करनी ये कानूनन अपराध है। अब ऐसे में Nitish Kumar ने ये बड़ा फैसला लिया है और ये फैसले के तहत ये कहा गया है कि शराबबंदी का सर्वे किया जाएगा और लोगों से ये पता किया जाएगा कि क्या वाकई Bihar की जो जनता है, Bihar के जो लोग हैं, वो शराबबंदी कानून के पक्ष में है या नहीं। अगर पक्ष में रहते हैं तो शराबबंदी कानून जो है वो लागू रहेगी और अगर पक्ष में नहीं होते हैं तो इस पर फैसला Bihar सरकार की तरफ से लिया जाएगा। Bihar में शराब का बंदी कानून लागू है, बावजूद इसके राज्य में धड़ल्ले से शराब का अवैध कारोबार जारी है। वहीं अब राज्य सरकार शराबबंदी का सर्वे कराने वाली है, जिसे लेकर जनता दल यूनाइटेड के प्रदेश कार्यालय में Bihar सरकार के मद्य निषेध मंत्री सुनील कुमार ने बड़ा बयान दे दिया है। शराबबंदी में, अ, सर्वे के काम को लेकर मंत्री सुनील कुमार ने कहा कि एजेंसी को चयनित किया जा रहा है। एजेंसी चयन के बाद डिटेल सर्वे करवाया जाएगा। कौन सी एजेंसी किस तरीके से काम करती है उसी के आधार पर चयनित किया जाएगा और फाइनल सिलेक्शन के बाद काम को शुरू कर दिया। साथ ही साथ सुनील कुमार ने यह भी कहा कि रा, जो राजद विधायक के पोस्टर पर उन्होंने ये जवाब दिया और कहा कि ये उनकी व्यक्तिगत राय हो सकती है, किसी पार्टी की राय ये नहीं है, राष्ट्रीय जनता दल का स्टैंड नहीं है, हम लोग इसको सही नहीं मानते हैं। सभी धर्म का सम्मान होना चाहिए, हमारी पार्टी सभी धर्म का सम्मान करती है। राष्ट्रीय जनता दल का मामला है, बेहतर है कि उनसे आप पूछ लें, हम सभी का सम्मान करते हैं। तो देखिए, Bihar में हुए शराबबंदी कानून पर वैसे तो बीजेपी लगातार Nitish Kumar पर हमलावर होती नजर ही आती है। इतना ही नहीं, हम सुप्रीमो जीतन राम मांझी ने भी ये बयान दे दिया था कि Bihar में गुजरात के तहत ही शराबबंदी कानून जो है वो लागू करनी चाहिए और Bihar में शराबबंदी कानून को पूर्णतः खत्म कर देना चाहिए, क्योंकि शराब पीना लोगों के स्वास्थ्य के लिए बेहतर होता है। ऐसा बयान जो है वो जीतन राम मांझी ने दिया था। अब इसके बाद Bihar सरकार द्वारा ये फैसला लिया गया है कि Bihar में शराबबंदी पर सर्वे किया जाएगा। सर्वे ये किया जाएगा कि, अ, Bihar सरकार की तरफ से अधिकारी और पदाधिकारी जो है वो अलग-अलग, अ, अलग-अलग लोगों के बीच जाएंगे, जनता के बीच जाएंगे और ये पता लगाने की कोशिश करेंगे कि जो Bihar के लोग हैं वो शराबबंदी कानून के पक्ष में है या नहीं। जिस तरह से कास्ट सर्वे करवाया गया था उसी तरह से अब शराबबंदी सर्वे Bihar में कराई जाएगी। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। आप देखते रहिए न्यूज़।